मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग पॉलिनोमियल में रिमाइंडर थ्योरम को देखेंगे। रिमाइंडर थ्योरम क्या होता है तो देखिए ध्यान से। If p x is divided by x minus a, p x क्या है? पी एक्स एक पॉलिनोमियल है। अगर कोई पॉलिनोमियल x माइनस ए से डिवाइड होता है then p a will be the remainder. P a means the value of polynomial when x बराबर a will be the remainder, यह रिमाइंडर होगा। अगर नहीं समझ में आया तो एक एग्जांपल से समझिए। When p x, suppose this is a polynomial p x is equal to three x to the power four minus six x square minus eight x minus two. जब इस पॉलिनोमियल को divided by x minus two, x minus two से डिवाइड करेंगे तो इसका रिमाइंडर क्या होगा? तो देखो, जब x माइनस टू को जीरो के इक्वल करेंगे, x minus two is equal to zero, तो x का वैल्यू कितना होगा? टू होगा, टू होगा x का वैल्यू। तो यही पी टू क्या होगा? पी टू का वैल्यू क्या होगा? रिमाइंडर होगा। ठीक, पी टू मीन्स कि यहाँ पी एक्स है ना, यहाँ पी टू है, मतलब कि x के जगह कितना रख देंगे? टू रख देंगे, और वही पी टू का जो वैल्यू आएगा वह रिमाइंडर होगा। क्लियर है? ठीक, एक एग्जाम्पल और देखिए इसी को। मान लो कि ये पॉलिनोमियल है, है ना, दिस इज पॉलिनोमियल, और इस पॉलिनोमियल में जब x माइनस टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना होगा यही निकालना है। फिर एक बार, अगर इस पॉलिनोमियल को x माइनस टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या होगा? तो पिछले वीडियो में आपने देखा है कि इसमें रिमाइंडर कितना आता है, फिर आपको एक बार दिखाते हैं। देखिए, इस पॉलिनोमियल में जब x माइनस टू से डिवाइड किए थे, ये पिछला वीडियो में भी दिखाया था मैंने आपको, तो रिमाइंडर कितना है? सिक्स आया है ना। अब हम बिना डिवाइड किए हुए ही बता सकते हैं कि जब इस पॉलिनोमियल में x माइनस टू से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना होगा? सिक्स होगा। कैसे बिना डिवाइड किए हुए बता सकते हैं? तो रिमाइंडर थ्योरम से। यही थ्योरम यह बताता है कि हम रिमाइंडर आसानी से निकाल सकते हैं। देखिए कैसे। अब देखिए, x माइनस टू से डिवाइड करना है तो x माइनस टू को जब जीरो के इक्वल करेंगे तो x का वैल्यू कितना होगा? टू, माइनस टू जाकर उधर टू हो जाएगा। तो पी टू का वैल्यू रिमाइंडर होगा। P two means P x में पी टू यहाँ रखेंगे, मीन्स जहाँ जहाँ x है वहाँ वहाँ कितना रख देंगे? टू रख देंगे। देखिए पी टू थ्री, एक्स के पावर फोर है ना, देखिए दिखाई दे रहा है, तो टू के power four minus six x square है तो टू का स्क्वायर माइनस एट एक्स है तो एक्स के जगह टू, तो eight into two minus two. अब इसी को सोल्व किया गया है। ठीक, टू के पावर फोर सिक्सटीन, Three into sixteen forty eight, फिर four into six twenty four इतना हुआ, माइनस देखिए सिक्स आ गया। This is the remainder, means कि बिना डिवाइड किए हुए भी रिमाइंडर हम लोग निकाल सकते हैं। अब देखिए एक्सरसाइज को देखते हैं। इसी एक्सरसाइज को बनाना, देखिए लिखा कि using remainder theorem find remainder when p x is divided by g x. देखिए क्वेश्चन दिया हुआ है कि पी एक्स को जी एक्स से डिवाइड करना है, ठीक। तो थ्री से लेकर के और फोर्टीन तक एक आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए इसका और क्वेश्चंस बना करके हमको भेजना है। आपका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब देखिए मैं आपको आंसर भी दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर आंसर है, इस आंसर का भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक। अब चलिए क्वेश्चंस बनाना चालू करते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है कि polynomial is what, x cube minus six x square plus nine x plus three. जब इस पोलिनोमियल में एक्स माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या होगा, ठीक। तो रिमाइंडर थ्योरम से निकालना है हमको। अब देखिए एक्स माइनस वन को किसके इक्वल कर देंगे, जीरो के, तो एक्स का वैल्यू कितना होगा, वन। एक्स का वैल्यू वन आया ना, मीन्स पी वन का वैल्यू क्या देगा, रिमाइंडर देगा। पी वन का वैल्यू रिमाइंडर देगा। कैसे, देखिए आगे, देखिए रिमाइंडर क्या होगा, वैल्यू ऑफ पी वन। अब यही पोलिनोमियल है, तो जहां जहां एक्स है वहां वहां क्या रख देंगे, वन। ऐसा क्वेश्चन पहले भी देखे, एक्स क्यूब तो वन का cube, minus six x square तो वन का square, nine into one plus three. अब इसका कैलकुलेशन बड़ा सिंपल है, सेवन आ जाएगा, and this is the remainder. Question number four, question number four में कह रहा है कि जब इस पोलिनोमियल में two x cube minus seven x square plus nine x minus thirteen, g x बराबर एक्स माइनस थ्री से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या होगा, तो एक्स माइनस थ्री है तो बताइए किसका वैल्यू निकालना होगा, पी थ्री का। एक्स माइनस थ्री है ना, तो इसको जब जीरो करेंगे तो एक्स का वैल्यू थ्री आएगा ना, मतलब पी थ्री का वैल्यू, इसमें पी थ्री एक्स की जगह थ्री रख देंगे और ये वैल्यू निकालेंगे, जो आएगा वही क्या होगा, रिमाइंडर। देखिए कैसे निकालते हैं। देखिए पी थ्री का वैल्यू यही रिमाइंडर था, फोर्थ नंबर, पी थ्री का वैल्यू एक्स की जगह थ्री रख दिए हैं। देखिए कैलकुलेशन किया गया है, है ना, ये आपको समझ में आ रहा होगा, सिंपल प्लस माइनस सिर्फ किया गया है। Five is the remainder. Next question number five देखिए, जब ये polynomial p x three x to the power four minus six x square minus eight x minus two जब एक्स माइनस टू से डिवाइड होगा तो रिमाइंडर क्या होगा, तो x minus two means put x minus two is equal to zero, you will get x is equal to two. X बराबर टू आएगा यहाँ, तो यहाँ पी टू का वैल्यू निकालेंगे, एक्स टू आया ना, तो पी टू का मीन्स जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ टू रख देंगे और जो वैल्यू आएगा वही क्या होगा, रिमाइंडर। देखिए कैसे निकालते हैं।
देखिए पी टू का वैल्यू एक्स के जगह टू रखेंगे तो एक्स के जगह टू तो थ्री इंटू टू के power four minus six into two square minus eight into two minus two, तो two to the power four means what, sixteen, और सिक्सटीन थ्री जा forty eight, two to the power two means four और सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, एट टू जा सिक्सटीन माइनस टू। अब ये तीनों माइनस में है तो तीनों माइनस को एक साथ पहले ऐड कर देंगे तो तीनों का एडिशन कितना होगा, माइनस फोर्टी टू, तो फोर्टी एट में minus forty two is equal to six and that is the answer. देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स, बुक में तो आप लोग देखे ही हैं। देखिए इस पोलिनोमियल को जब हम लोग डिवाइड करेंगे किससे, टू एक्स माइनस थ्री से, तो रिमाइंडर क्या होगा, तो टू एक्स माइनस थ्री से पोलिनोमियल में डिवाइड करने पर हमको रिमाइंडर फाइंड करना है। तो पहले क्या करेंगे, टू एक्स माइनस थ्री को इक्वल टू जीरो करेंगे और एक्स का वैल्यू निकालेंगे। तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, माइनस थ्री जाके उधर प्लस थ्री हो जाएगा, एंड एक्स का वैल्यू क्या होगा, तो टू इंटू ना है जाके इधर डिवाइड हो जाएगा थ्री बाई टू, यही एक्स का वैल्यू आया। अब पोलिनोमियल में एक्स के जगह थ्री बाई टू रख देंगे, आप पोलिनोमियल को जो वैल्यू होगा वही रिमाइंडर होगा। अब मतलब किसका वैल्यू निकालना होगा, एक्स थ्री बाई टू है तो पी थ्री बाई टू का, देखिए यहाँ पी एक्स पोलिनोमियल है, पी थ्री बाई टू का वैल्यू निकालना है, मीन्स कि जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ वहाँ क्या रख देंगे, थ्री बाई टू। देखिए टू इंटू एक्स क्यूब मतलब थ्री बाई टू का cube minus nine x square है ना, तो थ्री बाई टू का square plus x means three by two plus fifteen. अब थ्री बाई टू का क्यूब कितना होगा, twenty seven by eight minus nine, three by two का square nine by four plus three by two plus fifteen. ठीक, ये कैंसिल होगा, फोर हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ से एलसीएम लेंगे फोर फोर टू वन का, तो एलसीएम फोर होगा, फ्रैक्शन आपको आता ही है, कैलकुलेट कीजिएगा, ये आ जाएगा थ्री इज द आंसर. ठीक है, तो इसको बना करके आप लोग हमको भेजिएगा मेरे व्हाट्सएप पर। ठीक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।